Excellencies, Mr. Prime Minister, Thank you very much, and I now hand over the mic to you. Summit की सभी arrangements के लिए मैं उनका और उनकी टीम का धनवाद करता हूँ. Excellencies, इस बार हमें लंबे समय के बाद मिलने का मोका मिला है. इस बीच, विश्व, कोविड महमारी और अन्य कई कठीन चुनोतियों से गुजरा है. इन चुनोतियों का प्रभाव, ग्लोबल साउथ के देशों पर सबसे अधित पड़ा है. Climate Change, प्राकृतिक आपदाएं, बुख्मरी, गरीबी, स्वास्त से जुड़ी, बहुत सी चुनोतियां पहले सही थी, अब नई समस्यां उत्पन हो रही है. फूर्ड, फियल, फर्टिलाइजर और फार्मा, इसकी सप्लाइ चेन, उसमें भी बादाएं आ रही हैं, जिने हैं हम अपना विश्वस निया मानते थे, पता चला कि जरूरत के समय, वो हमारे साथ नहीं खड़े थे. इस कठिनाई के समय, मैं पुराना वाग के सिद्ध हुआ, A friend in need is friend indeed. मुझे खुशी है, कि भारत इस चनोती पूर्ण समय में, अपने Pacific Island मित्रों से कंध से कंधा मिला कर खड़ा रहा. भारत में बनी वैक्सीन हो, या जरूरत की दवाईया, गेहूं हो, या चीनी, भारत अपनी ख्षमताओं के अनुरूप, सभी साथी देशों की मदद करता रहा. एक्सलेंसीज, जैसे मैंने पहले भी कहा है, मेरे लिए आप लार्ज ओसन कंट्रीज है, स्मॉल आइलेंड स्टेट्स नहीं, आपका यह मास अगर ही भारत को आपके साथ जोडता है. भारत के विचारधारा में संपुन अवीश्व को परिवार के तरह देखा गया है. बसु धैव कुटुम कम इस मूल मंत्र हमारी प्रेणा है. इस साल चल रही हमारी G20 प्रेशिदेंसी की थीम भी. बसु धैव कुटुम कम के उस सिध्धान के प्रकाश में, बन अर्थ, बन फैमिली, बन फ्यूचर, वो भी इसी विचारधारा पर आधारीत है. इस वर जन्वरी में हमने वोईस अप साउथ, ग्लोबल साउथ, वोईस अप ग्लोबल साउथ समीट का अविजन किया, आपके प्रतिनिदियों ने इसमें भाग लिया, अपने विचार साजा किये, और इसके लिए मैं आपका अभिनंदन करता हूँ, भारत, ग्लोबल साउथ की चिन्ता हूँ, उनकी अपेक्षाओं और उनकी अकांख्षाओं को जी ट्वेंटी के जरिये, विश्व के समक्ष पहुँचाना, अपना दाईत्व मानता, है, एक्सलेंसी, पिछले दो दिनों में, जी सेवन आउट्रेज समिट में भी, मेरा यही प्रयत्न था, हिज एक्सलेंसी, मार्क ब्राउन, जो वहाँ पर, पैसिपिक आइलेंड फॉरूम का प्रतिनिदी तो कर रहे थे, वे इसके साक्षी हैं, एक्सलेंसी, क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर, भारत ने, महत्वकांक्षी लक्ष, सामने रखे हैं, मुझे खुशी हैं, कि हम इन पर, तेजी से काम कर रहे हैं, पिछले साल, युएन सेक्रेटरी जनरल के साथ मैंने, लाइफ, मिशन लाइफ, और जब मैं लाइफ कहता हूँ तब, लाइफ का मेरा मतलब है, Lifestyle for Environment, लाइफ किया, मैं चाहूँगा, कि आप सभी भी, इस मुमेंट से जुड़े, भारत ने International Solar Alliance, और CDRS जैसे, इनिशेटिव लिये हैं, मैं समझता हूँ, कि Solar Alliance के साथ, आप मैं से, ज़्यादा तर देश, जुड़े हैं, मेरा विश्वास है, CDRI के प्रोग्रेम्स को भी आप यूस्फुल पाएंगे, मैं इस अवसर पर, आप सभी को, इनिशेटिव से जुड़ने के लिए भी, आमंत्रित करता हूँ, excellencies, food security को प्रात्विक्ता देते हुए, हमने nutrition को, और बातावान सवरक्षन को भी, ध्यान में रखा है, वर्स 2023 को, यूएन ने अंतर राष्टिये मिलेट वर्स गोशिद किया है, भारत ने इस सूपर फूर को, स्री अन्न का दर्जा दिया है, इनकी खेती में कम पानी लगता है, और उनमें nutrition भी अधीक है, मेरा विश्वास है कि मिलेट आपके देशों में भी sustainable food security सुनिस्चित करने में बड़ा योगदान दे सकते हैं, excellencies, भारत आपके प्रात्विक्ताओं का सम्मान करता है, आपका development partner होने पर गर्व महसुस करता है, मानविय सहायता हो या फिर आपका विकास भारत को आप भरोसे मन पार्टर के रूप में देख सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं, पाउल का कन्वेंशन सेंटर, नावरु का वेस्ट मानेजमेंट प्रोजेक्ट, फीजी के सैकलोन प्रभावित किसानों के लिए बीज और किरिवास का सोलर लाइट प्रोजेक्ट, यह सभी इसी भावना पर आधारित हैं, हम बिना किसी संकोष के अपनी क्षमताएं और एक्स्पिरेंसिस आपके साथ साधा करने के लिए तयार हैं, डिजिटल टेक्नोलोजी हो या स्पेस टेक्नोलोजी, हेल्थ स्पिरिटी हो या फूड स्पिरिटी, क्लाइमेट चेंज हो या एन्वार्मेंट प्रोटेक्शन हो, हम हर तरह आपके साथ है, एक्सेलेंसिस, आपकी तरह हम मल्टी लेटरिलिजम में विश्वास रखते हैं, फ्री, ओपन और इंक्लूजिव इंडो पसिफिक का समर्थन करते हैं, सभी देशों के संप्रभूता और अखंड़ता को सम्मान करते हैं, ग्लोबल साउथ की आवाज भी यूएन सुरक्षा परिशद में बुलंदी से उठनी चाहिए, इसके लिए आंतराष्ट्य संस्थाओं का सुधार हमारी साजा प्रात्विक्ता होनी चाहिए, हिरोशेमा में आस्ट्रेलिया, आमेरिका और जपान के साथ क्वार्ड में मेरी विश्टार से बात हुई है, इस बातचित में इंडो प्रसिफिक शेत्र पर विशेश फोकस दिया जा रहा है, क्वार्ड की बैटरक में हमने पलाओ में रेडियो एक्सेस नेटवर्ड आरे एन लगाने पर निरने लिया है, हम प्लूरलिटिकल फॉर्मेट में पैसिफिक आइलेंड देशों के साथ सभ भागेदारी बढ़ाएंगे, एक्सेलेंसीस, मुझे खुशी है कि फीजी की यूनिवर्सिटी ओफ साउथ पैसिफिक उसमें सस्टेनेबल कोस्टल एन ओसन डिसर्च इंस्टिटूट स्कोरी की स्थापना हुई है, यह इंस्टिटूट सस्टेनेबल डेवलप्मेंट में भारत के अनुभवों को पैसिफिक आइलेंड देशों के विजन से जोडता है, आर एंडी के साथ साथ यह क्लाइमेट चेंज की चुनोतियों का समाधान करने में भी उप्यूगी है, आज कोरी को चवदा देशों के नागरिकों के कल्याण, प्रगती और सम्रति के लिए सम्रति करने में मुझे खुशी है, उसी तरह मुझे खुशी है कि स्पेस टेक्लोलोजी का राश्ट्रिया और मानुविये विकास में उप्योग के लिए वेबसाइट का लॉंच हो रहा है, इसके जरिये आप इंडियन सेटेलाइट्स नेट्वर्ट से अपने देश का रिमोट सेंसिंग डाटा डाउनलोड कर सकेंगे, अपनी अपनी राश्ट्रिय विकास योजनाओं में इसका उप्योग कर सकेंगे, एक्सलेंसी, अब मैं आप सभी के विचार जानने के लिए उत्सुक हूँ, एक बार फिर आज इस समिट में भाग लेने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद,